Softwares for painting और you can say digital painting भी कह सकते हैं आप उसको। तो आज उसमें कौन कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं और उसके कुछ WORK SAMPLE वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ और उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। सो, शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Harish Dahihande और स्वागत है आपका हर्ष आर्ट क्रिएशन ड्राइंग और painting क्लासेस के वीडियोस में। painting आजकल ऐसे नहीं है कि सिर्फ कैनवस पे बनता है या पेपर पे बनता है, poster colour, water colour, oil pastel, crayons, normal pencil shading, portrait, landscape, ये सारी चीज़ें हम लोगों को ऑलरेडी पता है, राइट। बट न्यू ट्रेंड है, वैसे तो ये काफ़ी पुरानी बात है, मतलब काफ़ी सालों से ये चला आ रहा है, पर इंडिया में अभी तक इसका अच्छे से ट्रेंड नहीं आया है, तो आप ये अपॉर्चुनिटी को भी ग्रैब कर सकते हो। देखो जो paintings है वो हम कैनवस पे तो अच्छे से बना लेते हैं because हम लोगों को ब्रश पेंट का या कलर्स का अच्छे से नॉलेज होता है और उसके बाद आप वो अच्छे से बना भी लेते हो, इवन, इवन आप पोर्ट्रेट भी अच्छे से बना लेते हो, राइट। बट ये जो हैंड painting है इसको कुछ लिमिटेशंस है, मतलब टाइम ज़्यादा लगता है। सेकेंड थिंग, सेम painting भी रिपीट बनाना हो तो आपको काफ़ी वक्त लग जाता है, क्योंकि, अ, painting is a time consuming process और स्किल्स भी बहुत ज़्यादा डेवलप करने पड़ते हैं, राइट। बट ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर है वो यूज़ करके आप painting को डायरेक्टली कंप्यूटर पे या आपके लैपटॉप पे बना सकते हो। तो ऐसा पहला सबसे और अच्छा सॉफ्टवेयर जो मैं जानता हूँ वो है फोटोशॉप। फोटोशॉप एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो भी आपकी वाटर कलर का इफेक्ट हो, पोस्टर कलर का effect, canvas painting, pencil shading का इफेक्ट जो होता है, वो सारे इफेक्ट उसके अंदर आप कोई भी फोटो को दे सकते हो। First thing. Second thing, you can create your own painting. आप खुद के painting फोटोशॉप यूज़ करके कर सकते हो। अभी देखो, जैसे ये सॉफ्टवेयर यूज़ करने के लिए आपको स्किल्स एक्वायर करने पड़ेंगे। उसमें जो टूल्स होता है, क्रॉप का टूल, ब्रश का टूल, पेंसिल टूल, ये सारे टूल्स, लाइंस, शेप्स कैसे लाने हैं, कैसे कॉपी पेस्ट करना है, टाइपिंग एग्जैक्टली कैसे करना है, फॉन्ट क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, राइट। उसी तरह से अगर आपको सॉफ्टवेयर पे भी अगर काम करना है तो उससे पहले आपका थोड़ा आर्ट का टच होना चाहिए। तो उसके लिए आप लोगों ने कोई बेसिक सा ड्राइंग painting का कोर्स किया होना चाहिए। मतलब जो मीडियाज़ मैं बता रहा हूँ, ऑयल पेस्टल, कलर पेंसिल, ये सारे मीडिया आप लोगों को पहले से थोड़ा सा पता अगर होगा तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर वो painting का इफेक्ट बहुत ऑसम आएगा। अभी देखो, मैं आप लोगों को कुछ फोटो दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, इसे डिजिटल पोर्ट्रेट कहते हैं। जैसे हैंड painting है, हाथ से हम लोग पूरा डिटेल में painting करते हैं, वैसे डिजिटली मतलब ये जो paintings आप अभी देख रहे हो ये सारे फोटोशॉप में काम किए हैं, बट ऐसे लगता है कि पूरा ब्रश पेंट से किया है, राइट, और कैनवस के ऊपर है। तो ये थोड़े से इमेजेस आप देख सकते हो यहाँ पर।
ग्रेट, देखा आप लोगों ने, मतलब आप समझ सकते हो कि इतने डिटेल में वर्क कंप्यूटराइज हो सकते हैं। अब मैं आपको कुछ लैंडस्केप भी दिखाता हूँ जो डिजिटल painting में ही किए हैं, मतलब फोटोशॉप ही यूज करके ये लैंडस्केप किया हुआ है। ग्रेट, तो इस तरह से लैंडस्केप, पोर्ट्रेट, एनिमल, फ्लावर जो चाहिए वो ड्राइंग आप फोटोशॉप में बना सकते हो। उसको पर्टिकुलर सी एम वाई के या पेपर पे निकालना हो तो आर जी बी फॉर्मेट पर, कैनवस पे अगर प्रिंट करवाना हो आप लोगों को तो आपको उसको सी एम वाई के फॉर्मेट में रखना होगा। और एक ऑसम, जैसे कि हम हैंड painting का इफेक्ट आता है उसी तरह से उती, उसी लेवल का इफेक्ट कैनवस पे भी और फोटो प्रिंट में भी दिख सकता है। I totally agree, hand painting का मजा ही कुछ और होता है, but this is the alternative solution. जैसे एक painting आपने खुद का बना लिया, उसको पेटेंट करवा लिया और उससे आप बहुत सारे रिप्रोडक्शन करवा सकते हो। मतलब एक आपका खुद का कॉपीराइट painting है तो उसके आप हज़ारों से लाखों से प्रिंट करवा सकते हो और वो प्रिंट सेल कर सकते हो। अगर आपका कोई एक painting आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड में सेल करना है जो आपका खुद का हाथ से बनाया हुआ है, तो वहीं पर आप कैनवस पे प्रिंट करके उसको टू थ्री फाइव थाउजेंड में सेल कर सकते हो। तो जो कस्टमर आपके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में painting नहीं परचेस कर सकते वो फोर फाइव थाउजेंड अफोर्ड कर सकते हैं और वहाँ पर आप ही का painting, आप ही का क्रिएटिविटी आप डिफरेंट वे से लोगों तक पहुंचा सकते हो। तो this is the modern technology. और आजकल डिजिटल painting भी नाम से आप गैलरी में भी exhibition कर सकते हो। बाकायदा आपके पास वो नॉलेज होना चाहिए, वो स्किल्स होना चाहिए कि किस तरह से डिजिटली painting करना है और उसको किस मीडिया पे एग्जैक्टली आप लोगों को प्रिंट करवाना है। तो ये हो गया फोटोशॉप के बारे में। ऐसे और बहुत सारे सॉफ्टवेयर है जैसे कि आर्किटेक्ट लोग यूज़ करते हैं, वो थ्री डी मैक्स वगैरह काफ़ी सारे हैं, मतलब कोरल ड्रॉ एक सॉफ्टवेयर हो गया, इलस्ट्रेटर हो गया, तो इस तरह से और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर है वो यूज़ करके आप लोग एक ऑसम क्रिएटिविटी कर सकते हो। तो ये जो सॉफ्टवेयर है, और आपको कौन-कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर पता है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, ऐड भी बना सकते हो आप। But right now we'll talk कि painting को कन्वर्ट कैसे करना है डिजिटली, राइट। तो ये जो चीज़ है इसको आप लोगों को और इन डेप्थ लेके जाना है और बहुत सारा काम इसमें करना है। देखो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके सिवा नहीं आएगा ये सारी चीज़ें। ओके, जो भी आप प्रैक्टिस करोगे उसके बाद ही आप ये स्किल्स एक्वायर कर पाओगे। आपको टूल्स सीखना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर सीखने पड़ेंगे, उसका प्रिंट टेक्निक सीखना पड़ेगा, उसके बाद ही ये सारी चीज़ें आएंगी। होप सो आप लोगों को बहुत इन्फॉर्मेटिव और बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो। प्लीज़ लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। Please share and subscribe. Thank you so much everyone for watching this video and see you in the class.